हेलो स्टुदेंट्स आज हम डिस्कस करेंगे वीज्वल बेसिक प्रोग्रामिंग में टाइमर कंट्रोल और पिचर वोक्स कंट्रोल टाइमर कंट्रोल पिचर वोक्स कंट्रोल की प्रोग्रामिंग करने के लिए सबसे पहले हम वीबी को ओपन करेंगे open करने के बाद हम timer control लेंगे timer control लेने के बाद हम timer control की property set करेंगे timer control पर click किया interval property को set करना है timer पर double click किया window open हो गई है तो हम अब coding लिखेंगे तो सबसे पहले हमें ध्यान रखना है कि हम project 1 की form 1 के काम कर रहे हैं तो form 1 का background color change करना है तो यहां हमें form 1 लिया क्या करना है हमें background color change करना है तो इसकी property है back color equal to rgb rgb का मीनिंग होता है red green blue packet start rnd rnd का मीनिंग है randomly सबसे पहले हम red की value देंगे फिर green की value फिर हम blue की value देंगे comma green की value देंगे हो right click किया hide पे click किया run पे click किया start पे click किया देखो रेंडमली आपका color change हो रहा है यह timer control की help से हो रहा है अब हम प्रोग्रामिंग करेंगे feature box control की इसके लिए सबसे पहले फिर हम vb को open करेंगे vb को open करने के बाद हम पिच्चे कंचर लिए कमने 4 पिच्चे कंचर लिल इस फिचर 1 2 3 4 4 कमांड बाद लिए command 1, command 2, command 3, command 4 अब हम property set करें, picture 1 पे click किया, इसकी picture property अब हम coding लिखेंगे, तो सबसे पहले हम, command 1 पे डबल क्लिक करेंगे, command 1 के click event पे coding लिखेंगे, इस picture 1 की, move करना है, इसको picture 1 को, आखरना, left, speed से करना है, speed डालेंगे, right click किया, height पे click किया, command 2 पे डबल क्लिक किया, अब हम picture 2 की coding लिखेंगे, move करना है, इसको करना है, picture 2 को करना है, right इसकी property नहीं है, तो हम left को minus करेंगे, right click किया, height पे click किया, अब हम command 3 पे डबल click करेंगे, command 3 के click even पे coding लिखेंगे, इसकी picture 3 की, move करेंगे, इसको picture 3 को, left को zero करेंगे, क्योंकि हमें top को move करना है, right click किया, height पे click किया, command 4 पे click किया, command 4 पे click even पे किसकी coding लिखेंगे, picture 4 पे, move करना है, इसको परना है, picture 4 पे, इसी में भी left को zero करेंगे, bottom इसकी top पे नहीं है, तो top को minus करेंगे, right click किया, hide पे click किया, run पे click किया, start पे click किया, command 1 पे click किया, remove कर रिये, command 2 पे click किया, command 2 पे click किया, command 4 पे click किया, command 1 पे click किया, झाल झाल ठीक है तो आज हमने टाइमर कंट्रोल और पिच्चर बोक्स कंट्रोल की प्रोग्रामिंग ही है झाल